पिगनाहर का श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा गडेश का क्रूध अपने चरम पर पहुंच गया है नाथ, आव वहाँ जाए और गडेश को शांत करने का उपाई कीजिए पुत्र गडेश, शांत हो जाओ पुत्र, अपनी स्वास से मेरा किर्चाव बंद करो कप्ती निरलाज असर, तुम जीवित रहने के योग यह नहीं हे प्रमदेग, माता, मैं आप दोनों की पूजा से अत्यंत प्रसन्न हुआ आप दोनों ने अपनी भक्ती के उदाहरन से ये स्थापित कर दिया कि यदि व्यक्ती का उद्देश पवित्र हो, उसका हिरदय निर्मल हो, तो फिर कोई भी बुरी शक्ती उसके लक्ष प्राप्ती में बाधा नहीं बन सकती क्योंकि जिनकी विचार शुत है, निर्मल है, भगवान भी उनी का साथ देने के लिए प्रेरित होते है आप दोनों की भक्ती से प्रसन्न होकर, मैं आप दोनों को संपन्नता का आशीश देता हूँ ये सभी तो मात्र सांसारिक वस्तुएं हैं जीवन में सुख पाने के लिए इने प्राप्त करना आवश्यक भी है किन्तु भोग के इन वस्तुओं से अत्यदिक मोह करना उचित नहीं आप दोनों इनका आनंद उठाते हुए भी अपनी भक्ती और निष्ठा को सदा बचा कर रखियेगा क्योंकि मनुष्य जीवन का परम लक्ष्य तो मोक्ष की प्राप्ती है और जो भगवान की भक्ती से ही संभव है मेरा आशीश सदैव आपके साथ है किन्तु मुझे अभी यहां से प्रस्थान करना होगा माता आप दोनों का कल्यान हो क्योंकि मेरा आपके साथ है भगवान के लिए उसका भक्ती सर्वोच है दुर्बुद्धी मेरे भक्तों को पीड़ा देकर तुमने बहुत बड़ा अपरात किया है जिसका दंड आप तुम्हें अवाश्य प्राप्त होगा आप आप दंड़ा, यहाँ प्रत्थम पुज्या गनेश, अब मेरे जीवन तो मिट रहा है कें तो अभी ये शत्र तो नहीं मिटी है मेरे बाद मेरे पुत्र तुम से युद्ध करेगा उसके पस्चाथ उसके पुत्र ये युद्ध इंडिरंट चलता रहेगा इस युद्ध को तुम कभी समात नहीं कर सकोगे ओुम नमाश युद्ध कर ये युद्ध युद्ध ईर चन्वाने के बासUSुब मावा waterproof इंप एक आझ सुपर्णाँ जढ टे एर चिंप झारां मी करेंस पर विंप न Вас demás र रहसे टे हुट कनीश का कूट अपने चरम पर पहुंच गया है गनेश जी का क्रोध तो कर्शना की रूप में जाहों तिशाओं में द्वानित हो रहा है नाथ गनेश इतना क्रोधित क्यों है मैं बिंती करती हूँ आवहां जाईए और गनेश को शांत करने का उपाय कीचिए इतना क्रोध? इतना क्रोध मुझे कैसे आ गया? और क्यों? मुझे क्रोध के इस आवे को धामना होगा फूपा जी यहां है वो अवश्य यहां शांती स्थापित कर देंगे पुत्र गनेश शांत हो जाओ पुत्र इतने क्रोधित क्यों हो तो? ओम नमाशिवाय मैं सभी को गनेश के विरुद्ध कर दूँगा मैं गनेश को ऐसा क्रित्त करने पर विवश्च कर दूँगा कि सभी उसको आयूग महादे पुत्र मान रहें जैसे अभी तक मैं रहा हूँ प्रतीत होता है फूफा जी की बातों का प्रभाव मेरे दूसरे प्रतीरूप योद्धा गनेश पर हो रहा है वो शांत होता दिख रहा है पुत्र गनेश इतना तु साहस की कोई मेरा सामना करे मेरे समक्ष आकर मुझे टोके इसका दंड अवश्य मिलेगा आपको पुत्र गनेश शांद हो जाओ पुत्र अपनी स्वास से मेरा के चाओ बंद करो ये हो क्या रहा है तो समस्त स्रिश्णी परसंकट आएगा मेरा क्रोध अभी शांक नहीं होने वाला गनेश रुक जाओ पुत्र गनेश ब्रह्मदेव को मुक्त कर दीजे अने था अनर्थ हो जाएगा नहीं करूंगा कतापी नहीं करूंगा आदे अगि जा सुन्संस्वादभ रुक जायी गनेश जी शांत हो रुक जायी गनेश जी रुक जायी जैसी गरेश की सूर ने मुझे अपने भीतर खीच लिया तो मैं इस अनंत अंदिकार में समाईत हो जाऊंगा यह तो गनेश जी का स्वार है यह तो गनेश जी ने तो कुछ कहा ही ने तो फिर यह यह स्वार किसका है एक और गनेश जी यहां दो गनेश जी कैसे उपस्तित है यह यह कैसे संभव है गनेश गनेश शांत हो जाओ यह क्या हो गया है मुझे क्रोद के ऐसे भीशन आविग में क्यों बहा जा रहा हूं है नहीं मुझे शीग्र कुछ कर इस क्रोद के उन्मान अन्यथत जिसकिसी शक्ति के भी प्रभाव में हो में उससे स्वयम को मुक्त होना होगा भापगा नहीं मुझे टुढ़ राया जा जाया नहीं कर देना हो यह यह कैसा अनर्थ करने जा रहा था मैं क्या हो रहा था यहां फूफा जी क्या मैंने आपको हां अपने क्रोध के आवेग में तुम फूफा जी को ख्षती पहुचाने का प्रयास कर रही थे मुझे क्षमा कर देजिए फूफा जी ज्याद नहीं अचानक किसके प्रभाव में क्रोध के ऐसे अतिरेक में बह गया मैं क्षमा कर देजिए मुझे गनेश ततकाल अपनी वास्तवी कवस्था में आओ अभी इसी क्षण कनेशिया आप दो रूप में प्रकट हो गए और क्यों सुर्य देव मेरे भक्तों ने मेरी पूजा का संकल्प किया था किन्तो असुर्दूर बुद्धियों के संकल्प में विग्नुत पन्न कर रहा था तो मैं वहीं अपने भक्तों के साथ रुख गया जिससे वो निर्विग्न अपनी पूजा संपन्न कर सकें किन्तो मेरा विक्राल योधा स्वरूप इस संकट को मिटाने के लिए दुर्बुद्धी का अंध करने के लिए यहां प्रस्तुत हुआ गयनेश जी आपकी लीला तो अद्भुत है आपने एक भक्त की भक्ती का मान भी रख लिया और दुर्बुद्धी रूपी संकट का भियांत कर दिया धन्य है आप यदि भगवान भक्तों की रक्षा नहीं करेंगे तो संसार में धर्म की सत्ता कैसे स्थापित होगी गयनेश जी अब जब दुर्बुद्धी कान थोई चुका है तो आप दोनों पुना एकी कर क्यों नहीं हो जाते बायुदेव ऐसा संभव नहीं क्योंकि एक समस्या है गने जी अब जब दुरबुधी कांथ होई चुका है तो आप दोनों पुना एकी कर क्यों नहीं हो जाते क्योंकि वायू देव जब तक मैं अपने क्रोध का कारण समझ नहीं लेता तब तक मैं अपने क्रोध स्वरूप को स्वयम से विलग रखना चाहता हूँ ताकि किसी के भी प्रभाव से मेरा क्रोध अनियंद्रिद हो जाए तो मैं अपने मूर रूप से स्वयम को शान्ट रखकर अपने क्रोध पर नियंद्रन पाने में सक्षम रहू और अपने भक्तों की रक्षा करना तो हमारा प्रधम कर्तव यह है किन्तु अभी ये करतवे शेश है गनेश, जिसका उलेक अभी तुमने किया, तुम्हारे भीतर अचानक उत्पन होने वाले करोध का, श्रोध शिगर ग्याद करना भी अतियावशक है पिता श्री, आप इसके चिंता मत केजिए, ये तो मैं स्वयम करने जा रहा था उचित है पुत्र, आत्म चिंतन से ही अपने कार्यों का उचित मुल्यान करने में सक्षम होते हैं अपनी भूलों को समझ कर, अपने दोशों का निवारन करने के लिए प्रेरिध होते हैं इसलिए मैं तुम्हें आत्म चिंतन के लिए एकांत में छोड़ता हूँ पूपा जी मुझे अपने कृत्य के लिए गलानी कम होगी यदि पोत्र तुम्हें गलानी करने की कोई आवशकता नहीं है मैं तुम्हें ख्यमा कर चुका हूं पूपा जी वास्त विक्ता में मेरा अनुरोद तो ये था कि आप मासे इस विश्या में कुछ ना कहें अन्य था हो मुझे कही मेरे प्रीए भोजन मोदक से वन्चित ही ना कर दे महादेव ब्रह्मधेव अब हमें भी चलना चाहिए को आम प्रणाम प्रभू प्रणाम पुख है कर आशिया अब हमें भी प्रस्ठान करने की अनुमति दीचे प्रणाम प्रणाम गणेश ये क्या कर रहे थे तुम क्या हो गया है तुम्हे फूफा जी के साथ ऐसा वेवहार क्यों किया तुमने फूफा जी के साथ ऐसा वेवहार क्यों किया तुमने ये तुम्हे स्वयम भी समझने में असमर्थ हो कि मुझे पर अचानक किसका प्रभाव चा गया था क्रोच से कुछ भी प्राफ्ट नहीं होता गणेश उसे सदा नियंत्रन में रखना चाहिए तुम मुझे समझा रहे हो तुम? स्मरन नहीं जब चंद्रदेव के साथ वो गटना गटेत हुई थी तब कितने आवेशित हुए थे तुम? तब मैं भी तुमें इसी प्रकार उलाहना दे सकता था ना? मैंने अपने इच्छा से कुछ भी नहीं किया मेरे इस कथन पर विश्वास क्यों नहीं करते हो तुम? मुझे ग्यात नहीं अचानक क्या हुआ था मुझे? अन्यधा, क्या मैं कलपना में भी फूफा जी को शती पहुचा सकता हूँ? बोलो हाँ, ये तो तुम सर्वता उचित कह रहे हो ये अपार क्रोध का चक्र तो कुछ समय से निरंतर चल रहा है किन्तु अब हमें इसके मूल में भी जाना होगा हाँ, क्योंकि ये घटना क्रम कहां जाकर थमेगा, किसे ग्यात है? कल चंद्रदेव पर तुमने क्रोध किया आज मैं क्रोधवश फूफा जी को ही निगलने चल दिया तो कल तुम मामा जी को अपना आहार बनाने भी पहुच सकते हो फिर क्रोधवश तुम इंद्रदेव, सूर्यदेव और अन्य सभी देवताओं को भी शती पहुचा सकते हो और तो और स्वयम भहिया पर भी आकरमन कर सकते हो मैं नहीं तुम, मैं अर्था तुम समझ गया, समझ गया, हम दोनों एक ही तो है चलो इसकी चर्चा छोड़ो, ये बताओ, तुम क्या, अभी भी क्रोध से प्रभावित हो नहीं ये, ये क्या कर रहे हो तुम, और क्या, तुम्हारे क्रोध को जागरित करने का प्रयास कर रहा हूँ कहो, क्रोध आया तुम्हे अब मैं भी तुमसे वही प्रश्न करता हूँ क्यों, क्रोध आया तुम्हे नहीं, ऐसे तो हम दोनों को ही क्रोध का अभास नहीं हुआ तो इसका आर्थ है, हमारे क्रोध के मूल में कुछ और है और इसका रहस्य शीग्र ग्याद करना होगा हमें वो तो है, किन्तो ये हम कैसे ग्याद करेंगे वास्त्विक्ता में उनके दो ही पुत्र है कुमार कार्थिकेजी और प्रथम पूज्य गनेश्ची जिनके चन दिवस्काउट सफ यहां आज कैलाश में मनाया जाए गनेश्च का चनम दिवस्काउट महादेव का प्रिये पुत्र गनेश्च तुम मुझे पूछ रहे थे ना क्रोध का अभास हुआ क्या तो हाँ अब हुआ मुझे अत्यांत क्रोध का अभास अत्यांत क्रोध का गनेश्च को पुना क्या हो गया है ये ऐसा व्याभार क्यों कर रहा है ओ, ओ, तो क्रोध का श्रोध ये लाल धूम्र है और ये धूम्र तो आकाश मार्ग से अवतरित हो रहा है जहां आकाश इसके प्रभाव से रक्तवर्नी हो गया है जब हमें ये ग्यात हो ही गया है तो विलम किस बात का हमें यथा शीगर वहां पहुचना चाहिए जो भी इस क्रोध का कारण है अब वही इसके परिणाम का भागी बनेगा मैं तो उसे मसल्ले के लिए आतुर हो रहा हूँ क्या है वो गड़ेश उसका सामर्थ क्या है प्रथम पूजी की उपाधी प्राप्त की है उसने क्योंकि महादेब का पुत्र है वो यही है उसके प्रती सभी के इसने ही का कारण किन्तु मैं भी तो महादेब पुत्र हूँ तो मैं अपना अधिकार अवश्य लूँगा वो सब छेन लूँगा गड़ेश से जो उसे प्राप्त है उसके पिता का स्ने उसका उचपद देवताव में उसका स्थान गड़ेश अभी मेरे प्रिकोप से सामना कहा हुआ है तुम्हारा ये जिसका भी दोश्कृत्य है उसे अब उचे दंड दूँगा मैं क्रोध किसी से भी भूल करवा सकता है इसलिए क्रोध पर नियंतरन आवश्यक है कौन होतम कौन होतम जो यहां आकर मेरे तप में व्यवदान डालने का दुस्सा हस कर रहे हो मैं कड़ेश मैं कड़ेश रोक तो इस उर्चा को अन्यथा अन्यथा क्या करोगे तुम